Hello everyone, welcome और welcome back to my channel. तो आज का हमारा वीडियो होने वाला है nykaa haul. तो जैसा कि आप लोगों को पता है nykaa pink love sale चल रहा है अभी, तो मैंने भी कुछ चीज़ें परचेज़ की हैं nykaa से। सब कुछ मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हो then please subscribe to my channel, and अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे then hit the like button also. So without talking too much let's get into the video. तो जो सबसे पहले मैं प्रोडक्ट आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ वो है Colorbar amino skin radiant foundation. ठीक है, तो हम फाउंडेशन से स्टार्ट करते हैं। तो ये जो मैंने परचेज़ किया है ये आप देख सकते हो, ये है Colorbar का अमीनो स्किन रेडिएंट फाउंडेशन है ये, और इसमें मेरा शेड है zero zero five sand medium. तो और इसका प्राइस मैं बता दूं आप लोगों को, इसका जो ओरिजिनल प्राइस है वो ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ है, बट सेल में मुझे ये ट्वेंटी परसेंट ऑफ में मिला है, तो मुझे ये नाइन हंड्रेड रुपीज़ का पड़ा है। और इसका शेड तो मैंने आप लोगों को बता ही दिया। चलिए अब इसका टेक्सचर देख लेते हैं हम कैसा है ये। और एक चीज़ और मैं आप लोगों को यहाँ पे बताना चाहती हूँ, बहुत ही अच्छा ये जो है फाउंडेशन है। फुल कवरेज तो मैं नहीं बोलूँगी, बट मीडियम कवरेज के लिए बहुत अच्छा है। ड्राई स्किन के लिए बहुत परफेक्ट है। ऑयली स्किन वाले भी लगा सकते हैं, बट मेरी ड्राई स्किन है तो मुझे ये परफेक्टली, मतलब मेरे स्किन के अकॉर्डिंग मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है ये वाली फाउंडेशन। एंड चलिए अब इसका टेक्सचर देख लेते हैं कैसा है ये। तो ये कुछ इस टाइप की पैकेजिंग में आता है, काफ़ी अच्छी पैकेजिंग है इसकी, आप देख सकते हो। एंड यहाँ पर जो है ये आप देख रहे हो इस टाइप से, तो यहाँ पर आपको बस ऐसे इसको प्रेस करना है और ये जो है प्रोडक्ट आप यहाँ से ले सकते हो। तो इससे क्या है, मतलब एक हाइजीन भी मेंटेन रहेगा और ये जो है प्रोडक्ट जल्दी आपका ख़राब भी नहीं होगा क्योंकि पूरी तरीके से ये पैक रहेगा। तो ये मैं आपको अप्लाई करके दिखा देती हूँ इस टाइप से। अभी मैं इसको ऐसे ही ब्लेंड कर लेती हूँ। बहुत ही अच्छा फाउंडेशन है ये और एकदम क्रीमी सा इसका जो है टेक्सचर है, बहुत अच्छा है। अभी तो मैं ऐसे ही लगा रही हूँ तो भी आप देख सकते हो डिफरेंस कितना अच्छा मतलब ये कवरेज देता है ये फाउंडेशन। इसके नीचे आप प्राइमर वगैरह अगर लगाकर प्रॉपर then आप इसको लगाओगे तो और भी अच्छा आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। बहुत ही अच्छा फाउंडेशन है ये। तो ये है हमारा Colorbar का amino skin radiant foundation. Fifteen grams का प्रोडक्ट है ये और प्राइस मैंने आपको इसको बता दिया बता दिया कि ट्वेल्व हंड्रेड इसका ओरिजिनल प्राइस है, बट सेल ये सेल में ये मुझे नाइन हंड्रेड रुपीज़ में मिला है। तो अगर ये वीडियो जाने तक में भी सेल अभी रहेगी, six to twelfth of Feb तक है सेल चल रहा है पिंक लव सेल। तो आप लोग डेफिनेटली इस फाउंडेशन के साथ जा सकते हो। थोड़ा सा एक्सपेंसिव है I know, बट बहुत अच्छा इसका जो कवरेज है बहुत अच्छा है। फाउंडेशन मैंने आपको दिखा दिया, तो फाउंडेशन के बाद हम लोग क्या अप्लाई करते हैं, हम कॉम्पैक्ट वगैरह अप्लाई करते हैं, ठीक है। तो ये जो है मैंने कॉम्पैक्ट की जगह ये जो मैंने लिया है ये है कलर बार का, देख सकते हो, ये है Colorbar twenty four hours wear weightless powder foundation. क्या बेनिफिट होता है आपको इसका इसको अप्लाई करने से, जैसे आप फाउंडेशन लगाया आपने, है ना, अगर आपको थोड़ा अच्छा कवरेज चाहिए और थोड़ा लॉन्ग टाइम के लिए आपको चाहिए कि आपका फेस जो है मतलब अच्छा लगे और एक मेकअप जो है आपका स्टे करे अच्छे से, तो उसके लिए है ये twenty four hours wear weightless powder foundation है ये। तो बहुत अच्छा मतलब ये कॉम्पैक्ट है, फेस कॉम्पैक्ट है आपके लिए। तो और प्रोडक्ट ये जो है प्रोडक्ट इसका नेट वेट है nine point five grams. Sale में ये मुझे मिला है ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ में। कलर बार के सारे प्रोडक्ट्स में ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ चल रहा है अभी। तो ये मुझे मिला है सिक्स नाइन्टी सेवन रुपीज़ में और नाइन पॉइंट फाइव ग्राम्स का प्रोडक्ट है ये। चलिए अब इसका हम टेक्सचर देख लेते हैं कि कैसा है ये। तो इस टाइप की कुछ पैकेजिंग में आता है ये। कलर बार का पैकेजिंग बहुत ही अच्छा है, मुझे अच्छा लगता है। पाउडर फाउंडेशन आप देख सकते हो, इसको मैं अभी ओपन करके दिखा देती हूँ। तो इस टाइप का यहाँ पर आपको एक मिरर भी मिल जाएगा और ये है प्रोडक्ट जो है हमारा कलर बार का पाउडर फाउंडेशन, ये कुछ इस टाइप से है। और इसमें मेरा शेड है पी एफ थ्री। तो इसमें टोटल छः सात शेड्स हैं अवेलेबल। और ये था हमारा सेकंड प्रोडक्ट कलर बार का पाउडर फाउंडेशन। काफ़ी अच्छा फाउंडेशन है ये भी, मतलब कॉम्पैक्ट ही है बट ये आपको बहुत अच्छा कवरेज देगा। नॉर्मल आप कॉम्पैक्ट वगैरह यूज़ करोगे तो वो उतना कवरेज आपको नहीं देगा जितना कि अच्छा कवरेज ये आपको देगा ये वाला कॉम्पैक्ट। इसमें और भी दूसरा भी कॉम्पैक्ट है, वो आपको थोड़ा कम प्राइस में मिल जाएगा, बट ये बहुत अच्छा है ये कॉम्पैक्ट, आप एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। तो जो हमारा नेक्स्ट प्रोडक्ट है, जो हमारा थर्ड प्रोडक्ट है, वो भी कलर बार से ही है। तो ये है हमारा Colorbar cheek illusion blush, ये आप देख सकते हो। और इसमें मेरा शेड जो मैंने लिया है ये है zero one four coral bliss. तो इंडियन स्किन टोन में अगर मैं बात करूँ तो पिंक के बजाय जो कोरल शेड में ब्लश होते हैं वो बहुत ही अच्छे तरीके से जाते हैं फेस पर, मतलब काफ़ी अच्छा लुक आता है उसका। तो मैंने ये देखिए आप कुछ इस टाइप का ये प्रोडक्ट है, बहुत ही अच्छा। और ऐसा नहीं कि आप लोग आपने इसे अप्लाई किया और मतलब कुछ ज़्यादा ही मतलब दिख रहा है आपके फेस पे कि आपने कुछ लगाया, वैसा नहीं, बिल्कुल नेचुरल आपको ये ब्लश देखिए आप आप देख सकते हो मैंने अभी ये लगाया भी हुआ है, तो काफ़ी नेचुरल सा ये ब्लश है मैं बोलूँ तो, ठीक है। और ये इस टाइप का है, इसकी पैकेजिंग कुछ ऐसी है, आप देख सकते हो। एंड ये प्रोडक्ट है फोर ग्राम का ये प्रोडक्ट है। Six six seventy five rupees इसका ओरिजिनल प्राइस है, बट सेल में ये मुझे मिला है फाइव हंड्रेड रुपीज़ में। तो ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ इसमें भी है। Colorbar के सारे प्रोडक्ट्स में ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ चल रहा है अभी nykaa पर। तो आपको अगर कुछ भी लेना हो, जो भी मैंने आपको दिखाया, या फिर और भी अगर आपको कुछ Colorbar के प्रोडक्ट्स लेना है तो आप अभी ले सकते हो। नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो है ये, सॉरी हाँ वो है ये Colorbar का ये अल्टीमेट आईलाइनर है। तो जो स्केच आईलाइनर होता है वो वो मैंने लिया है Colorbar में। और भी दूसरे ब्रांड के मैंने स्केच आ, मतलब देखे थे स्केच आईलाइनर, क्योंकि ये इजी टू अप्लाई होते हैं, आप जल्दी से इसको लगा पाते हो, क्योंकि लिक्विड आईलाइनर तो मैं नहीं लगाती। सो, इसके पहले जो मैं आईलाइनर यूज़ करती थी वो जेल आईलाइनर था, और मेबलिन का जेल आईलाइनर जेल आईलाइनर आप लोगों को पता होगा, तो वो मैं यूज़ करती थी। बट मैंने सोचा कि इस बार मैं स्केच आईलाइनर ट्राई करती हूँ कि इजी टू मतलब काफ़ी मतलब इजी हो जाएगा उसको अप्लाई करना। तो विंग्स क्रिएट करने में मैं भी कुछ खास मुझे भी, तो ये देखिए अब मैं मैंने कितने आराम से आप इससे जो है विंग्स क्रिएट कर सकते हो, और भी कुछ डिफरेंट डिफरेंट मतलब आप इसमें एक्सपेरिमेंट कर सकते हो स्केच के साथ, क्योंकि बहुत ही ईजिली लग जाता है तो कोई दिक्कत नहीं आती है ऐसा आपको इसमें। तो ये है हमारा Colorbar का स्केच आईलाइनर। इसमें मैंने nykaa का भी आईलाइनर देखा था और शुगर का भी देखा था, बट मुझे बेस्ट लगा Colorbar का। मैंने रिव्यूज़ वगैरह सारे चेक करके ही परचेज़ किया है। और ये जो मैं आप लोगों को इसमें एक चीज़ बताना चाहूँगी, इसका जो ये टिप है आप देख रहे हो, ये बहुत अच्छा है। ऐसा नहीं कि मतलब बहुत हार्ड है और आप लगा रहे हो उस टाइप से नहीं, ये मतलब एक तरीके से ब्रश जैसा होता है ना, वैसे ये ब्रश की तरह एकदम स्मूथली ग्लाइड होता है आपकी आईज़ पर, तो बिल्कुल भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इसको लगाने में। तो ये भी आप डेफिनेटली परचेज़ कर सकते हो। और मैं तो इसका जो ओरिजिनल प्राइस है वो है सिक्स फिफ्टी और सेल में ये मुझे मिला है फोर एटी एट रुपीज़ में, तो अच्छा है ये भी। ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ इस पर भी मुझे मिला है। तो जो हमारा नेक्स्ट प्रोडक्ट है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ वो भी Colorbar का ही है। तो ये है हमारा Colorbar perfect match primer. तो जैसे कि आप लोगों को पता है, एक अच्छा बेस क्रिएट करने के लिए आपको प्राइमर लगाना तो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि बिना प्राइमर लगाए आप अगर बिल्कुल भी मेकअप स्टे नहीं करेगा, आपका लॉन्ग लास्टिंग नहीं होगा मेकअप। तो आप प्राइमर डेफिनेटली यूज़ करिए फाउंडेशन लगाने के पहले। तो इसलिए मैंने ये प्राइमर लिया है और ये प्राइमर जो है बहुत ही अच्छा प्राइमर है गाइज़, मैं आप लोगों को बता देती हूँ। तो ये है Colorbar का परफेक्ट मैच प्राइमर। मैं आपको इसके बारे में बता देती हूँ। देखिए इसमें पीछे में लिखा हुआ है perfect match primer, this satin touch oil free Primer mask mask fine lines and uneven textures, making skin marvellous soft and smooth. तो ये आपकी स्किन को अच्छे से सॉफ्ट एंड स्मूदन बनाता है ताकि आप आराम से अप्लाई कर सको फाउंडेशन को। Apply a small amount of base to your face and create a seamless canvas for your makeup. Price है एट सेवेंटी फाइव रुपीज़ और सेल में ये मुझे मिला है सिक्स फिफ्टी सिक्स रुपीज़ में, twenty five percent again off इसमें भी। तो ये छः प्रोडक्ट्स जो मैंने आप लोगों को दिखाए, ये सारे कलर बार छः दिखाए मैंने, sorry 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 five products ही मैंने आप लोगों तो अभी जो मैंने फाइव प्रोडक्ट्स आप लोगों को दिखाया कलर बार के की तरफ से ही था, ये कलर बार के प्रोडक्ट्स था। और जो अब इसके बाद जो मैं नेक्स्ट दिखाने वाली हूँ वो भी कलर बार का ही है। तो ये है कलर बार का विटामिन सी सीरम है ये। तो ये अभी मैं नया ट्राई कर रही हूँ, तो ये ये काफ़ी अच्छा विटामिन सी सीरम है। Luminous glowing and brightening serum product है ये थर्टी एम एल का, और इसकी पैकेजिंग कुछ इस तरीके से है। और इसको अभी हम ओपन कर लेते हैं। तो ये इस तरीके से कुछ ओपन होता है, ये आप देख सकते हो। और ये है हमारा सीरम, ये आप देख सकते हो। अभी इसको मैं आप लोगों को अप्लाई भी करके दिखा देती हूँ। काफ़ी अच्छा ये सीरम है, ये आप देख सकते हैं। बिल्कुल भी आप लोगों को मतलब इसको ज़्यादा देर ऐसे फेस पे रब नहीं करना, बस जस्ट ऐसी डैब डैब करके हल्का सा आप इसको लगा लीजिए। ये कितना अच्छा सा शाइन इसमें आप लोगों को दिख रहा है। और इसको ज़्यादा देर आपको ऐसे वो कुछ करना नहीं है, थोड़ी देर में खुद ही ये स्किन में अब्जॉर्ब हो जाता है। एकदम वाटरी कंसिस्टेंसी है इसकी, बहुत ही फेस पे ऐसा आपको you know ऐसा नहीं लगेगा कि आपने कुछ चिपचिपा से या कुछ क्या ही अप्लाई कर लिया फेस में, ऐसा बिल्कुल भी आपको फील नहीं होगा। आप आराम से इसको दिन में भी लगा सकते हैं और नाइट में भी लगा सकते हैं। तो इसको आप दो टाइम यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इसको यूज़ कर रही हूँ अभी, काफ़ी अच्छा विटामिन सी सीरम है ये। तो इसमें लिखा हुआ एफिशिएंसी के बारे में, immediately ninety percent felt ninety percent felt luminous glowing skin. Okay, मतलब इमीडिएटली आप इसे अप्लाई करते हो तो आपको तुरंत एक फेस में आप देख सकते हो एक, एक अच्छा सा ग्लो, इस टाइप से एक अच्छा सा ग्लो आपको विजिबल होगा अपनी स्किन पर। Then after one week ninety five percent like well hydrated plump and supple skin हो जाएगी आपकी after one week of use. And after four weeks ninety five percent love ninety five percent love reduce dark spots pigmentations for flawless glowing skin.
तो ये जो आपको जो स्किन पर डार्क स्पॉट्स या पिगमेंटेशंस की प्रॉब्लम है, फाइन लाइंस की प्रॉब्लम है, तो उन सब चीज़ों के लिए ही ये विटामिन सी सीरम है। तो आप डेफिनेटली इसको यूज़ कर सकते हो। आप एक बार ट्राई करके देख सकते हो कि कैसा ये आपके स्किन पर काम करता है, कुछ इसका आपको बेनिफिट मिलता है नहीं, then आप इसको कंटिन्यू कर सकते हो, अदरवाइज़ आप इसको स्टॉप कर सकते हो। तो अभी मैं जो आपको दिखा रही हूँ ये है बायोटिन का advance organic onion black seed shampoo. तो ये मैं यूज़ कर रही हूँ अभी और काफ़ी अच्छा ये शैम्पू जो है मुझे काफ़ी अच्छा लगा। जो आप इसके पहले मैंने वाओ का भी, सॉरी मामा अर्थ का इसके पहले मैंने शैम्पू यूज़ किया था, बट मामा अर्थ का शैम्पू यूज़ कर रही थी तो मैं मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरे बाल और भी ज़्यादा फ्रिजी इस टाइप से हो गए थे, तो मुझे वो कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं लगा। तो then मैंने उसके बाद मैंने ये मंगाया है बायोटिन का अनियन ब्लैक सीड शैम्पू। तो ये अच्छा है, मतलब इसको इससे आप वॉश हेयर वॉश करने के बाद हेयर आपके काफ़ी मतलब स्मूथ लगते हैं, बिल्कुल भी फ्रिजी आपको ऐसा फील नहीं होगा। काफ़ी अच्छा शैम्पू है ये। ओरिजिनल प्राइस है थ्री थर्टी रुपीज़ में ये आपको मिल जाएगा टू थर्टी रुपीज़ में। तो अच्छा है ये भी, मतलब अच्छे ऑफर में मिल रहा है अभी आपको, तो आपको लेना हो तो आप परचेज़ कर सकते हो। जो लास्ट है एक प्रोडक्ट, तो मैं ये ये मैंने अभी नहीं परचेज़ किया, ये मैंने पहले ही लिया हुआ था, बट ये मैं आप लोगों को रिकमेंड करना चाहूँगी। ये है लैक्मे का lumi cream moisturiser with highlighter. तो ये ये यूज़ कर सकते हो, ये बहुत अच्छा है। मैंने इसको यूज़ किया है, उसके बाद ही मैं आप लोगों को ये रिकमेंड कर रही हूँ और ज़्यादा एक्सपेंसिव भी नहीं है आप लोगों को। ये इसका ओरिजिनल प्राइस है, ये थर्टी ग्राम्स का प्रोडक्ट है और इसका ओरिजिनल प्राइस है टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ और ऑफ़र में ये मुझे टू फोर्टी में मिल गया है। तो मतलब सॉरी, ये मैंने पहले लिया था, बट आप लोगों को अभी ये टू थर्टी रुपीज़ में मिल जाएगा आराम से। तो ये भी मैं आप लोग आप लोगों को अप्लाई करके दिखा दूँ। ये मैंने फाउंडेशन लगाया हुआ है, इसके ऊपर ही मैं आपको लगा के दिखा रही हूँ। तो आप इसको आराम से, जैसे आप फाउंडेशन लगा रहे हो, या तो आप इसको अपने फाउंडेशन में मिक्स करके लगा लो, या फिर अगर फाउंडेशन में मिक्स करके नहीं लगाना तो आप इसको, ओप्स सॉरी, तो मैं ये आपको लगा के दिखा देती हूँ। यहाँ पर ये मैंने फाउंडेशन इस पर पहले लगाया है, उसके ऊपर मैं ही लगा रही हूँ। ये आप देखो, बहुत ही अच्छा सा एक सटल सा ग्लो ऐड ऑन कर देता है ये आपकी स्किन पे। बहुत अच्छा प्रोडक्ट है ये। अपने इस नेक एरिया पे भी अप्लाई कर सकते हो अच्छा एक शाइन क्रिएट करने के लिए, एंड चीक्स पर भी लगा सकते हो, फाउंडेशन में मिक्स करके लगा सकते हो, हैंड्स पे लगा सकते हो। तो बहुत तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हो। बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। क्रीम बेस ये प्रोडक्ट है, स्मूथ है, इजी टू अप्लाई है, डेफिनेटली आप इसे ले सकते हो। तो ये एक प्रोडक्ट मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगी और और अच्छा ऑफ़र में आपको ये मिल जाएगा। तो अभी आप तो अच्छे खासे ऑफ़र में भी ये आपको अभी मिल जाएगा, तो आप इसे डेफिनेटली परचेज़ कर सकते हो। मैंने जितने भी प्रोडक्ट्स के बारे में आप लोगों को बताया, इनमें से आप लोगों को जो भी प्रोडक्ट पसंद होगा आप डेफिनेटली जाइए और nykaa से आप परचेज़ कर सकते हो। अच्छा खासा डिस्काउंट आप लोगों को अभी मिल जाएगा। सो I hope कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो ज़रूर से इसे लाइक कर दीजिएगा और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then please hit the subscribe button also. And मैं मिलती हूँ आप लोगों को मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye.